साथियों, आज के इस कारकम में, मैं इंदोर के साथ ही देश भर के लाखों सफाई कर्मियों का भी आभार व्यक्त करना चाहता हूं। सर्दी हो, गर्मी हो, आप सुबह सुबह निकल पड़ते हैं अपने शहर को स्वच्छ बनाने के लिए। कोरोना के इस मुश्किल समय में भी आपने जो सेवा भाव दिखाया है, उसने कितने ही लोगों का जीवन बचाने में मदद की हैं। ये देश अपने हर सभाई कर्मी भाई बहन का बहुत रणी है, अत्यनत रणी है। अपने शहरों को स्वच्छ रख कर, गंदगी ना फेला कर, नियमों का पालन करके हम उनकी मदद कर सकते हैं। मुझे आद है, प्रयाग राज में कुम्ब के दोरान, आपने देखा हुगा, दुनिया में पहली बार, भारत के कुम्ब मेले की नई पहचान बनी। पहले तो भारत के कुम्ब मेले की पहचान हमारे साधू मात्मा उनी के आसपास बाते चलती थी। लेकिन पहली बार उत्तर प्रदेश में योगी जी के नेतरुत्र में प्रयाग राज में जो कुम्ब हुआ, उसकी पहचान स्वच्छ कुम्ब के रुप में हुई। पूरे विश्व में चर्चा हुई। दुनिया के अख़बारों ने कुछ न कुछ उसके लिए लिखा। यह मेरे मन पर इसका बहुत बड़ा सकारापक प्रभाव था। तो मैं जब कुम्ब के मेले में पविश्ष्तर असनान के लिए गया था, तो असनान करकर आने के बाद, मेरे मन में इनसफाई कर्मयों के लिए इतना अहूभाव था यह का अहूभाव था। मैंने इन सफाई कर्मियों के पाउँ धोय थे, उनका सम्मान किया था, उनसे मैंने आशिरवाद लिये थे. आज मैं दिल्ली से इन दोर के अपने हर सफाई कर्मी, मेरे हैर सफाई कर्मी भाई बेहन को आदर पुर्वक प्रणाम करता हूँ. उनका नमन करता हूँ कि इस कोरोना काल में आप लोगों ने इस सभाई के अभियान को जारी न रखा होता हु तो न जाने हम कितनी नहीं नहीं मुसिबतों को जहलते आपने इस देश के सामान निमानवी को बचाने में डॉक्टर तक न जाना पड़े इसके लिए जो चिंता की है न इसलिए में आपको प्रणाम करता हूँ